देखो भाई, वैसे तो पूरा विपक्ष जो है वो मोदी के पीछे हाथ धोकर दिन रात पड़ा रहता है, लेकिन एक आदमी ऐसा मोदी की अपनी पार्टी में, वो जब मोदी के पीछे पड़ता है, मोदी की बैंड बजाता है, तो भाई साहब हालत जो है वो देखने वाली हो जाती है। मोदी की सबसे बड़ी फजीहत होती है। अब ये आदमी कौन है और आज इसने क्या नई बात बोल दी है, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में, उस सेगमेंट में जहां पर हम लोग बात करते हैं कि आज सोशल मीडिया पे क्या चीज ट्रेंड कर रही है, जो चीजें सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रही हैं वो क्यों ट्रेंड कर रही हैं, कुछ बड़ी खबरें और बड़ी बातें जो एक्चुअली में ट्रेंड करनी चाहिए थी, जिसके बारे में नेशन वांट्स टू नो होना चाहिए था, लेकिन ऐसा कुछ भी उन खबरों के बारे में नहीं हो रहा। क्योंकि यार जितनी भी बेकार की चीजें हैं ना, नेशन वांट्स टू नो सिर्फ उन बेकार की चीजों के बारे में ही होता है, काम की चीजों के बारे में कभी भी नहीं होता। और आज की जो बड़ी खबर है वो रिलेटेड है उस आदमी से जो कि मोदी की अपनी पार्टी में, मोदी का अपना खासम खास होता था एक जमाने में। एक जमाने में उसने भारतीय जनता पार्टी को इलेक्शन जिताने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया और आज की डेट में वही मोदी की लगातार किरकिरी करने पे तुला हुआ है। आज क्या किरकिरी करी है, नाम बता देता हूं, सुब्रमण्यम स्वामी है, लेकिन आज जो किरकिरी करी है वो मोदी की नहीं बल्कि अमित शाह की भी किरकिरी कर दी है। क्या चीज है आपको बताऊंगा बड़ी खबरों के सेगमेंट में। साथ ही बड़ी खबरों के सेगमेंट में एक खबर के बारे में और बात करेंगे, आखिरकार किस तरीके से ममता बनर्जी जो कि बंगाल की सीएम है, मुख्यमंत्री हैं, उनके खिलाफ नफरत उगली जा रही है। उनके अपने पार्टी के पुराने लोग जो कि अब बीजेपी में चले गए हैं वो अभद्र टिप्पणी कर रहे हैं उनके ऊपर। क्यों? क्योंकि उनको पता है बीजेपी के लोगों को कि उनका सुपड़ा साफ होने वाला है। कार्यकर्ता अपना साथ दे नहीं रहे हैं, पार्टी की हालत खस्ता हुई पड़ी है। अमित शाह ने 200 का डंका तो पीट दिया, लेकिन औकात दो सीटों की भी इस टाइम पर नहीं, और शायद इसी चीज की खींच निकल रही है। बड़ी खबरों के सेगमेंट में ये सारी चीज आपको बताऊंगा, लेकिन शुरुआत करना चाहूंगा आज की ट्रेंडिंग खबरों से। तो भाई आज के ट्रेंड्स की जब बात करी जाए तो सबसे पहले आज बात करी जाएगी, आज उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार को चार साल हो चुके हैं और चार साल के इस अवसर पर योगी आदित्यनाथ का जो IT cell है वो इस चीज को ट्रेंड करवा रहा था आज पूरे दिन, योगी जी के चार साल बेमिसाल। अब जरा मुझे एक बार प्लीज कोई निकल कर बताओ कि ऐसा क्या बेमिसाल हुआ है इन चार सालों में। बड़ी से बड़ी महिलाओं के अगेंस्ट जो गंदे से गंदे अपराध हो सकते थे वो सारे इन चार साल में निकलकर हमारे सामने आए हैं। चाहे उन्नाव देखा हो जहां पर इनके अपने विधायक इन्वॉल्व थे, या फिर उसके बाद हमने हाथरस देखा हो, और तमाम ऐसे तरीके की घटनाएं जो लगातार होती रही जहां पर महिलाओं के साथ दुष्कर्म हुआ, महिलाओं को दबाया गया, महिलाओं को लगातार एक्सप्लॉइट करने का काम किया गया। क्या इसको चार साल बेमिसाल बोला जा सकता है? वहीं दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ लगातार अपने ट्विटर हैंडल से झूठ ट्वीट करते रहते हैं कि हमने इसको नौकरी दे दी, उसको नौकरी दे दी, जबकि उन लोगों को नौकरी देता है अखिलेश यादव या फिर कोई और आदमी। तो क्या हम इसको चार साल बेमिसाल कह सकते हैं? आज की डेट में आप कहीं निकल जाइए यूपी में, आपको टूटी फूटी सड़कें दिखेंगी, कहीं निकल जाइए आपको गुस्सैल किसान दिखेंगे जो कि रोज बीजेपी के नेताओं को, बीजेपी के मंत्रियों को, सांसद विधायकों को पकड़ पकड़ के पेलने का काम कर रहे हैं। क्या इसको आप चार साल बेमिसाल कहेंगे? आखिरकार किस चीज को यहां पर चार साल बेमिसाल कहा जा रहा है? वहीं दूसरी तरफ साल चार साल यूपी बेहाल, ये भी चीज ट्रेंड करती रही और डेफिनेटली ये चीज ट्रेंड करवाने वाले या तो समाजवादी पार्टी या फिर कांग्रेस के ही लोग होंगे, क्योंकि वही लोग इस टाइम पर विपक्ष में हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, खासकर से अगर बात करी जाए तो समाजवादी पार्टी। लेकिन आज जब चार साल हो गए तो कुछ टटपूंजिए टुच्चड़ निकल करके आए बीजेपी के, जो कि सांसद हैं, जिनको एक रुपए की अकल नहीं है, वो बयान देते हुए नजर आए। अब उनमें से एक था रवि किशन। मैं रवि किशन का ये बयान आपको सुनाना चाहता हूं जहां पर वो मुबारकबाद दे रहा है साल चार साल और बेमिसाल की। उसके बाद इसके बारे में एक टिप्पणी करना चाहूंगा जिसको आपको सुनना बहुत ही जरूरी है। पहले इस वीडियो को देख लो।
आज पूरा उत्तर प्रदेश इस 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 खुशी को मना रहा है, एक इस जश्न को मना रहा है, जहां पर एक चार साल दमदार, चार साल बेमिसाल, ऐसे अद्भुत चार साल का भी सत्तर वर्षों में उत्तर प्रदेश ने नहीं देखा। जिस उत्तर प्रदेश को लोगों ने भिकमंगा प्रदेश बना दिया था, बीमरिया प्रदेश बना दिया था, उसी को पूज्य महाराज जी ने हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री के दिशा निर्देश, उनके पथ पर चलकर एक अद्भुत प्रदेश बनाया, जहां पर आज मेडिकल फैसिलिटी, एजुकेशन सेक्टर से लेके जो चीनी कारखानाएं बंद हो गई थी उनको शुरू करना, चौमुख सड़कों की योजना, पूर्वांचल एक्सप्रेस अपने आप में एक बहुत बड़ा मिसाल, सेवन थाउजेंड करोड़ का एक अपने आप में मिसाल है। एम्स दो साल के अंदर खड़ा कर देना गोरखपुर में, तो एक पूर्वांचल के लिए कितनी बड़ी खुशी की बात है। आज किसान हो, गरीब गुरबा हो, दो, दो करोड़ साठ लाख से ज़्यादा शौचालय यहाँ बन जाना, किसान।
सुना आपने रवि किशन क्या कह रहे हैं। अब सबसे बड़ी चीज जो यहां पर मैं पॉइंट आउट करना चाहता हूं वो ये है कि देखो भाई, जब आप बेकार के लोगों को, जिनको पॉलिटिक्स का कोई आइडिया नहीं होता, जिनको देश के बारे में कोई आइडिया नहीं होता, जो कि अपना इलेक्शन जीतने से पहले खबरें तक नहीं पढ़ते हैं, शायद उसके बाद में भी नहीं पढ़ते हैं, उन लोगों को जब आप टिकट दे करके संसद के अंदर लेकर आते हो तो वो ऐसे बेवकूफी भरे बयान देते ही हैं। अब आप पूछेंगे कि इसके बयान में बेवकूफी भरा क्या था, तो इसके बयान में सबसे बड़ी बेवकूफी भरी बात यह थी कि इस आदमी ने बोला कि पिछले सत्तर सालों में कुछ लोगों ने उत्तर प्रदेश में बीमरिया बना दिया था, भिकरिया बना दिया था।
तो भाई पहले रिसर्च कर लिया करो, उसके बाद भौंका करो अपने मुंह से। सत्तर साल या जितने भी सालों की तुम पीछे बात कर रहे हो उसमें तुम्हारे अपने पार्टी के भी तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, दो बार कल्याण सिंह मुख्यमंत्री रह चुके हैं, एक बार राजनाथ सिंह मुख्यमंत्री रह चुके हैं और एक बार मायावती को बीजेपी की सपोर्ट देकर के सरकार चलाने का काम इन लोगों ने करा है, जो कि आज ये कह रहे हैं, क्योंकि इसको पता नहीं, इसकी गलती नहीं है, इसको पता ही नहीं, इसको नॉलेज ही नहीं है। आज ये भाई साहब निकल के कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश को पिछले लोगों ने बीमरिया और भिकरिया बना दिया था। तो भाई क्या तू ये कहना चाह रहा है कि राजनाथ सिंह ने और जो तुम्हारे एक और कल्याण सिंह जी थे या फिर मायावती ने जो तुम्हारे सपोर्ट से सरकार चलाई, उन लोगों ने, तुम लोगों ने इनफैक्ट उत्तर प्रदेश को बीमरिया और भिकरिया बनाने का काम किया था। जरा सी रिसर्च करा करो बोलने से पहले। और प्लीज मोदी जी, अमित शाह जी से मैं कहना चाहता हूं, ऐसे टट्टुओं को टिकट ना दिया करिए, क्योंकि इनको पॉलिटिक्स के बारे में, देश के बारे में जीरो परसेंट ज्ञान है। अभी देखो बंगाल में भी टिकट दी गई है, बंगाल में भी कोबरे को टिकट दे दी गई है, वो भी ऐसा ही होगा, वो इससे भी गया गुजरा होगा, आप खुद ही सोच सकते हैं इसके बयान। अब मैं आगे बढ़ना चाहूंगा और आपको दिखाना चाहूंगा एक ऐसी अद्भुत क्लिप जहां पर एक हमारे मंत्री जी ने संसद के अंदर किस तरीके से जो भूखे बच्चे रहते हैं हमारे देश में, भूखे बच्चे सोते हैं हमारे देश में, उनके ऊपर जब सवाल पूछा गया सरकार से, तो सरकार के एक भाई साहब ने, मंत्री जी ने आखिरकार किस तरीके का टुच्चा बयान दिया, जिस बयान में उन्होंने बच्चों को एक कुत्ते के बच्चों से मिलाने का काम किया। बोलते हुए भी मुझे शर्म आ रही है। जरा देखिए, ये भी वीडियो पूरे दिन आज ट्रेंड कर रही थी, जहां पर संजय सिंह आजाद ने एक सवाल पूछा भुखमरी के ऊपर और क्या घटिया जवाब दिया इस आदमी ने, जरा देखो।
जो फिगर में माननीय सदस्य जी ने बताया कि सुधार है वो मैंने दिखाया है और उन्होंने माना भी है, मगर यदि आप अनुमति दें तो मैं मेरे विभाग से जो ब्रीफिंग हुआ है उनसे थोड़ा हटके यदि नेता प्रतिपक्ष थोड़ा हमके इस जवाब के प्रति उदारता रखे तो मैं थोड़ी बात रखना चाहता हूं एक मिनट के लिए। सर, ये जो भूखमरी की और बच्चों के भूखमरी की बात भारत को लेकर जो हो रही है, और ये भी दुनिया की कोई एनजीओ आकर हमारा आकलन करके चली जाती है। हमारी सरकार ने उनको पूछा है कि आपने किस डेटा पर ये सारा लिखा है, उनका जवाब अपेक्षित है, अभी उन्होंने दिया नहीं है, तो वो बात की बात है। मैं एक मेरा अनुभव आपसे शेयर करना चाहता हूं संजय जी कि गलियों में जब पेट कुत्ते नहीं मगर जो आवारा कुत्ते घूमते रहते हैं, उनकी कुत्ती को जब वो ब्याती है और बच्चा देती है तो हमारी माताएं कुत्ती को जब जब गल, गलुड़िया खिलाने के रमाने के लिए सब हम गए हैं, इसमें कोई ऐसा ऐसी बात मैं करने नहीं जा रहा हूं। उसको शीरा खिलाने की प्रथा है हमारे गांव में, माताएं उनके लिए शीरा देती थी, वो कुत्ती काट भी लेती थी तो भी बच्चे खिलाने जाते थे। तो जिस देश में मैं वही उसी पे ये मैंने साहब से अनुमति लेके मैं मैं लंबा जवाब देना नहीं चाहता था, मैं लंबा जवाब भी नहीं देना चाहता था।
प्लीज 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 उत्तर। प्लीज प्लीज प्लीज।
मैं ये बताना चाहता हूं, इस देश में ऐसे ऐसे बच्चों की समस्या का भी समाधान जिस समाज में हो, वहां बच्चे भूखे रहने का आकलन और कोई करके दे, उसके प्रति बहुत संवेदनशीलता से हमें देखना नहीं चाहिए।
जिन बीजेपी के लोगों को इतनी सी भी अकल नहीं है कि संसद के अंदर खड़ा होकर आखिरकार किस तरीके की बयानबाजी करनी चाहिए हमारे देश के उन बच्चों के ऊपर जिनको खाना नहीं मिल पाता है, उनकी मजबूरी है, कोई उनकी चॉइस नहीं है, जिनको खाना नहीं मिल पाता है, उनके ऊपर इस तरीके की बयानबाजी जो लोग करते हैं, क्या वो लोग कहीं से भी किसी एंगल से भी एक इंसानियत वाले लोग होंगे? कुछ लोग तो कहते हैं कि भगवान बनने वाले हैं। मैं आज ये कहता हूं कि भाई अभी तो ये पूरी तरीके से इंसान भी नहीं बने। अब बढ़ना चाहूंगा आगे की तरफ और बात करना चाहूंगा एक और ट्रेंडिंग खबर के बारे में जो कि बंगाल से है। बंगाल में एक भूचाल आया हुआ है, राजनीतिक भूचाल, और अमित शाह नरेंद्र मोदी ने सोचा भी नहीं होगा ख्वाबों ख्यालों में कि आखिरकार ऐसी हार का उनको सामना करना पड़ेगा, वो भी इलेक्शन से पहले ही। अगले हफ्ते जा रहा हूं मैं बंगाल, वहां की पूरी असलियत आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपकी स्क्रीन के ऊपर यह खबर, बंगाल में बीजेपी वर्सेस बीजेपी। याद होगा आपको कि मोदी वर्सेस हु से बीजेपी वर्सेस बीजेपी की स्थिति में ये लोग आ चुके हैं। ये लोग कह रहे थे कि हमारी लड़ाई जो है वो ममता से है, ममता बनर्जी से है, लेकिन असली में इनकी लड़ाई अपने आप से ही हो रही है इस टाइम पे ग्राउंड पे। बाहरियों को टिकट मिलने की वजह से शहर शहर में कार्यकर्ताओं का बवाल, ये खबर आज तक यानी कि गोदी मीडिया पर छपी हुई है, जिसमें ये लिखा हुआ है कि हर शहर में इस टाइम पर बीजेपी के जो कार्यकर्ता हैं वो बीजेपी के बड़े नेताओं से नाराजगी दिखा रहे हैं, गुस्सा दिखा रहे हैं। हालत ऐसी हो चुकी है कि आने वाले समय में ये जो बीजेपी के ही कार्यकर्ता हैं ये मोदी के भी मंच पे चढ़ सकते हैं, अमित शाह को भी घेरने का काम कर सकते हैं। और ये लोग कह रहे थे कि भाई साहब 200 से पार चले जाएंगे, सीटें फोड़ के रख देंगे सारी की सारी, यहां तो कुछ और ही हो रहा है। अब मैं आगे बढ़ना चाहूंगा और आपसे बात करना चाहूंगा आज की बड़ी खबर के बारे में। पहली बड़ी खबर जो कि अगेन बंगाल से है, जिस जहां पर सुवेंदु अधिकारी जो कि टीएमसी के एक नेता थे, बीजेपी में चले गए, अब बीजेपी में जाकर उनको टिकट मिल गई और हीरो बनने का काम कर रहे हैं। आज उन्होंने ममता बनर्जी के ऊपर इतनी घटिया टिप्पणी करी है जिसमें कि उन्होंने नरेंद्र मोदी का भी नाम लिया है जिसके बाद उनके मुंह पर जितना गोबर लगा दो चप्पल में लगा के उतना ही कम है। शुभेंदु अधिकारी, जिनके ऊपर बीजेपी एक टाइम पर निशाने साधती थी चिटफंड स्कैम को लेकर और दुनिया जहान की बातों को लेकर, आज वो शुभेंदु अधिकारी गंगा नहा लिए हैं, बीजेपी की गंगा। लेकिन आज वो शुभेंदु अधिकारी महिलाओं के लिए कैसी बात कर रहे हैं, जहां एक तरफ तीरथ सिंह रावत महिलाओं की फटी हुई जीन्स में घुसने का काम कर रहा था, वहीं दूसरी तरफ शुभेंदु अधिकारी भी पीछे नहीं है। उसने ममता बनर्जी के ऊपर ऐसी घटिया टिप्पणी करी, जरा आप एक बार खुद ही सुन लीजिए अपने कानों से।
जी का वैक्सीन तो लेना ही पड़ेगा कोरोना के खिलाफ। मोदी जी तो चुना हुआ प्राइम मिनिस्टर है, करीब करीब थ्री फोर्थ मेजोरिटी उसके पास है। मोदी जी के खिलाफ बोलना, डेमोक्रेसी के खिलाफ बोलना, मोदी जी के खिलाफ बोलना, भारत माता के खिलाफ बोलना आता है। ममता जी तो पाकिस्तान और बांग्लादेश में तो वैक्सीन नहीं निकला, तो मोदी जी का वैक्सीन ही तो लेना पड़ेगा।
सुना आपने शुभेंदु अधिकारी ने किस तरीके से यहां पर बोला कि ममता बनर्जी को मोदी का वैक्सीन लगेगा। क्या कहना चाह रहे हो, किस तरीके से आप कह रहे हो? क्या आपके घर में मां बहनें नहीं है, या फिर आपका जो ये विमेंस डे वाला नाटक होता है वो पूरी तरीके से एक दिखावा होता है? ये सब सुनने के बाद कुछ ऐसा ही लगता है, क्योंकि शायद आपकी मां ने कभी आपको सिखाया ही नहीं है कि एक महिला को किस तरीके से आदर और सम्मान देते हैं। शायद आपकी बहन ने कभी जब आप महिलाओं से अभद्र तरीके से बातें करते थे तो आपकी मां और बहन ने कभी आपको टोकने का काम करा ही नहीं है। और इन सब ने तो छोड़िए, शायद आपके जो पार्टी के आका हैं, आपको पता है कि आप ऐसे बयान भी दे देंगे तो आपके पार्टी के जो आका हैं वो खुश होंगे इस चीज से, क्योंकि इस टाइम पर वो गंदगी पे उतरे हैं और हर इलेक्शन में उतरते हैं यूजुअली, तो इसलिए वो भी खुश होंगे, वो भी कुछ नहीं कहेंगे और इसीलिए आप ऐसे बयान दे रहे हैं। जरा एक बार झांक के देखिए, मैं बताता हूं आपको ऐसे बयान क्यों दिए जा रहे हैं। ऐसे बयान इसलिए दिए जा रहे हैं क्योंकि अपनी जमीन लूज कर चुकी है बीजेपी। बीजेपी को लिटरली इस टाइम पर दस्त लगे हुए हैं, वो सोच रहे हैं कि आखिरकार किस तरीके से अपना मुंह बचाने का काम करें। आज अमित शाह ने एक मैनिफेस्टो लॉन्च करा। कभी मैनिफेस्टो लॉन्च नहीं होता इनकी पार्टी का, लेकिन आज मैनिफेस्टो लॉन्च हुआ है। हर बार संकल्प पत्र लॉन्च होता है, आज मैनिफेस्टो को भी एक नाम दिया गया, लेकिन ज्यादातर उसको मैनिफेस्टो ही बोला गया जगह जगह। आज वो मैनिफेस्टो किसने लॉन्च किया बंगाल में? अमित शाह ने लॉन्च किया। कहां थे उस टाइम पर बंगाल के बीजेपी के प्रेसिडेंट? क्यों गायब थे? क्योंकि जूते खाने का डर है अपने कार्यकर्ताओं से। और यही चीज पूछने का काम कर रहे हैं सुब्रमण्यम स्वामी भी। सुब्रमण्यम स्वामी जिनके बारे में मैंने वीडियो की शुरुआत में बोला था कि भाई विपक्ष तो घेरता रहता है मोदी को, लेकिन जब सुब्रमण्यम स्वामी मोदी को घेरते हैं तो वो सिचुएशन देखने वाली होती है। और आज फिर से सुब्रमण्यम स्वामी ने ना ही सिर्फ मोदी को बल्कि अमित शाह को भी घेरने का काम किया है। एक ट्वीट पांच घंटे पहले सुब्रमण्यम स्वामी ने किया जहां पर उन्होंने लिखा है यही बात जो मैं बोल रहा हूं कि it is a surprise that union minister Amit Shah will release the BJP manifesto for Bengal assembly elections.
It will send a wrong signal and hurt BJP's electoral prospects. The manifesto should release should be released by BJP Bengal president. वही बात जो मैंने अभी आपको बोली, यही सुब्रमण्यम स्वामी और शायद कोई भी और राजनीतिक आदमी आपको बोलता हुआ नजर आएगा, लेकिन अपने आप को चाणक्य बोलने वाले आदमी को इतनी सी भी बात समझ नहीं आई। समझ क्या नहीं आई, मैंने आपको बता दिया क्यों नहीं आई, क्योंकि जूते पड़ने का ऐसा डर सता रहा है कि भाई साहब अमित शाह मुंह बचाने के लिए, अपने पार्टी के नेताओं का मुंह बचाने के लिए लगातार सामने आ रहे हैं। तो ये कुछ बड़ी खबरें जो मैं आपके सामने रखना चाहता था बंगाल से और उत्तर प्रदेश से रिलेटेड। अब मैं चाहता हूं कि अब आप इस वीडियो को अपने पास रख के ना बैठे, आगे लोगों से शेयर करें और इन खबरों को लोगों तक पहुंचाएं। अगर आप लोग बंगाल से हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि मैं बंगाल आने वाला हूं तो क्या-क्या इश्यूज को कवर करूं, कौन-कौन सी जगह वहां पर जाऊं, क्या देखना चाहते हैं आप एग्जैक्टली। मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।